नमस्कार दोस्तों, JDS COMPETITION में आपका स्वागत है। आज एक करंट अफेयर के इशू के साथ आपके सामने प्रस्तुत हूं और वो है यूक्रेन विवाद। इस यूक्रेन को लेकर AMERICA और रूस यानी दुनिया की दो बड़ी महाशक्तियां आमने सामने हैं। क्या विवाद है? और आन भारत अभी व्लादिमीर पुतिन आए थे, रूस जो, जो कि रूस के राष्ट्रपति हैं, आने से पहले उन्होंने यूक्रेन को चेतावनी दिया था। अब पहले आप जानिए कि विवाद क्या है। यूक्रेन यहां पर है, एक मैप ले लिया हमने सिंपल सा। यूक्रेन उन्नीस सौ इक्यानवे में जब सोवियत संघ हुआ करता था, उन्नीस सौ इक्यानवे में सोवियत संघ का विघटन हुआ, उसी से अलग हुआ एक देश है और ये यूरोप का सबसे बड़ा देश है। RUSSIA तो यूरोप और एशिया दोनों में है, इसलिए RUSSIA को अगर हटा दिया जाए तो यूक्रेन यूरोप का सबसे बड़ा देश है क्षेत्रफल के मामले में। अनाज का बहुत बड़ा निर्यातक है, तीसरे नंबर का, दुनिया में तीसरे नंबर का अनाज का निर्यातक देश है। अब आप इसके नीचे की लोकेशन आप ले सकते हैं, इसके नीचे BLACK SEA यानी काला सागर से इसकी सीमाएं लगती हैं और इसके जस्ट ये पेनिनसुला टाइप में है, ये, ये, ये वाला हिस्सा, ये है CRIMEA. मेन झगड़े की जड़ यहीं पर है। अब पहले आप एक एक हेडिंग के अंतर्गत हम चर्चा करेंगे। रूस का क्या हित है यहां पर यूक्रेन में, AMERICA की क्या रुचि है भाई, और भारत यहां पर कहां स्टैंड कर रहा है। पहला, रूस का क्या हित है भाई। हुआ ये विवाद की शुरुआत दो हज़ार चौदह में रूस ने यूक्रेन पर हमला कर दिया और हमला करने के पश्चात इस CRIMEA को अपने पोजीशन में ले लिया। फिर बड़ा हो हंगामा हुआ, पूरी दुनिया वाले आलोचना करने लगे। तो जब पूरी दुनिया आलोचना करने लगी तो कहा भाई रेफरेंडम हो जाए, जन्म संग्रह हो जाए। तो जन्म संग्रह CRIMEA में कराया गया। तो CRIMEA में जब जन्म संग्रह कराया गया तो यहां के लोगों ने, यहां के लोगों ने रूस के पक्ष में मतदान किया कि हम रूस से मिलना चाहते हैं। अब भाई, अब ये रूस के एक लीगल तरीके से भी रूस के पोजीशन में आ गया। अब ये यूक्रेन बिल्कुल नहीं चाहता है कि ये CRIMEA रूस में जाने पाए, जबकि CRIMEA की सीमा बिल्कुल भी रूस से नहीं लगती है, यूक्रेन से, यूक्रेन से ही लगती है। लेकिन अब यूक्रेन भाई क्यों चाहेगा, यही पूरे विवाद की जड़ है। अब रूस फिर पुनः पुनः यूक्रेन, वर्तमान में जो सिचुएशन है, पुनः यूक्रेन रूस यूक्रेन CRIMEA को हासिल करना चाहता है। इसी को लेकर रूस ने इस पूरे यूक्रेन के बॉर्डर पर जो ये बॉर्डर लगा हुआ है रूस से, यहां पर एक लाख पचहत्तर हजार सेना अपनी लगा दी है पूरी बा-, पूरे बॉर्डर पे। एकदम युद्ध की स्थिति क्रिएट हो चुकी है।
अब यहां पर AMERICA की एंट्री होती है। अब AMERICA की बात सुनिए, सेकंड नंबर हेडिंग, AMERICA की क्या रुचि है। ये AMERICA, AMERICA तो यहां, यहां पे कहीं है, मान लीजिए AMERICA AMERICA ने धमकी दिया रूस को कि यदि रूस यूक्रेन पर हमला करता है तो हम अपनी पूरी फौज यूक्रेन में उतार देंगे। भाई AMERICA तो यहां बैठा हुआ, तो उसको यूक्रेन की इतनी चिंता करने की क्या आवश्यकता है, ये भी सोचने वाली बात है। अब कारण सुनिए, ये AMERICA यूएस चाहता ये यू, यूक्रेन हमारे पोजीशन में आ जाए और इसको हम नाटो का, नाटो का मेंबर बना दिया, यानी नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। ये 30 देशों का एक समूह है नाटो, और इस प्रत्येक देश में, प्रत्येक देश की सेनाएं उसमें, इसमें है, इस नाटो में और इस संगठन में, और जो भी इसकी सेना है वो सब न्यूक्लियर आर्म से लैस हैं। और इनका एक मोटो है one for all, one for all, all for us, यानी एक के लिए सब है, सब के लिए एक है। अगर इस तीस, तीस देशों की सेना है, अगर इस 30 में से किसी एक पर कोई भी देश हमला करता तो बाकी 29 उस पर मिलकर हमला करेंगे। अब ये अगर नाटो का, नाटो का मेंबर बन गया तो यहां पर आग हो गई AMERICA की एंट्री, और ये रूस यहां पर जो है ये बिल्कुल नहीं चाहता कि उसके पड़ोस में AMERICA आ जाए, और AMERICA यही चाहता है कि इन, अगर यहां पर उसकी एंट्री हो गई तो RUSSIA को चेक एंड बैलेंस कर सकता है। ये जियोपॉलिटिक्स है, आप यहां समझ लें। अब यहां पर भारत आप देखिए, भारत की क्या स्थिति है। भारत मान लीजिए INDIA यहां पर है। अब INDIA का यूक्रेन से भी अच्छा संबंध है और RUSSIA से भी अच्छा संबंध है। क्यों? डिफेंस की जो पूर्ति होती है हमारे यहाँ, रक्षा आमद, रक्षा संबंधी जो विमान है, इन सब की जो पूर्ति होती है इन दोनों देशों से होती है। एक विमान खरीदा गया था यूक्रेन से उसको, और वो विमान बाद में खराब हो गया था, फिर उस विमान को यहां बनने जाना था, लेकिन उसके पार्ट RUSSIA से आते थे। अब दोनों में टेंशन है, बन ही नहीं पाएगा। फिलहाल दोनों से हमारे संबंध है रक्षा संबंधी मामलों से ज्यादा तौर, तौर से। लेकिन अब भारत के सामने डायलमा की कंडीशन है, यानी दुविधा की कंडीशन है, भारत किसके साथ जाए।
भारत ने कोई रिएक्शन नहीं दिया, कोई भी प्रतिक्रिया अभी तक नहीं आई, लेकिन भारत का झुकाव कहीं ना कहीं, व्लादिमीर पुतिन भारत आए तो कुछ सोच समझ के भी आए होंगे, तो कहीं ना कहीं रूस की तरफ झुकता हुआ ज्यादा प्रतीत होता है भारत का। लेकिन कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं भारत का कि हम रूस का पक्ष ले रहे हैं या हम UKRAINE का पक्ष ले रहे हैं। भारत तो हमेशा कहता है कि बिल्कुल शांत प्रिय तरीके से कोई भी मुद्दा सुलझाया जाना चाहिए, बात यह चाहता है। अब ये पूरा का पूरा जो भी पूरा मामला है UKRAINE का, ये यहां पर यही विश्लेषण है आज का। और यही कारण है कि ये दोनों महाशक्तियां AMERICA और रूस ये एकदम आमने सामने आ चुकी हैं। अब क्या आगे सोल्यूशन इसका निकलेगा, आगे डेवलपमेंट देखते हैं हम लोग। आज का ये करंट अफेयर का इशू यहीं तक, फिर मिलते हैं नेक्स्ट कर, किसी करंट अफेयर इशू के साथ आपके सामने। नमस्कार, धन्यवाद।